नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनरल नॉलेज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, जो कि दोस्तों आज के क्वेश्चंस में आपके लिए ऑप्शंस नहीं मिलेंगे। आपके लिए जो आज मैं क्वेश्चंस लेकर आया हूँ वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया है तो उसके लिए ऑन करना आपके लिए अनिवार्य है, क्योंकि अगर आप इसको ऑन नहीं करेंगे तो मैं जो भी वीडियो पब्लिश करूंगा उसका जो नोटिफिकेशन होगी आप तक नहीं पहुंच पाएगी और आप बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके पास में नहीं पहुंच पाएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, काकोरी षड्यंत्र कांड में फांसी की सजा से कौन बच गया था? ऑप्शंस हैं, सॉरी दोस्तों यहाँ पर ऑप्शंस तो है ही नहीं आपके लिए, सॉरी। तो यहाँ पर काकोरी षड्यंत्र कांड से फांसी की सजा से कौन बच गया था? वो है दोस्तों चंद्रशेखर आजाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टू, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था मोहम्मद इकबाल ने। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक कौन थे? तो दोस्तों इंडियन ओपिनियन पत्रिका जो थी उसके प्रथम संपादक थे मनसुख लाल नजार। ठीक है, मनसुख लाल नजार इसके प्रथम संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो करो या मरो का नारा दिया था दोस्तों महात्मा गांधी ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो दोस्तों खिलाफत आंदोलन के जो नेता थे वो थे मोहम्मद अली और शौकत अली। ये दोनों दोस्तों इसके प्रमुख नेता थे। कौन से आंदोलन के? खिलाफत आंदोलन। ठीक है, खिलाफत खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता मोहम्मद अली और शौकत अली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, द इंडियन स्ट्रगल नामक प्रसिद्ध पुस्तक किसने लिखी? द इंडियन स्ट्रगल नामक प्रसिद्ध पुस्तक किसने लिखी? तो ये पुस्तक लिखी थी सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय किसने कांग्रेस रेडियो का प्रसारण किया? ऑप्शंस ए यहाँ पर आपका ठीक होगा दोस्तों, यहाँ पर आपका उषा मेहता। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट है आपका, भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के वक्त उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय दोस्तों जो कांग्रेस के अध्यक्ष थे उनका नाम था सरदार पटेल। ठीक है, जब भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया गया था तो कांग्रेस के अध्यक्ष थे सरदार पटेल।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, लोकहितवादी उपागम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों लोकहितवादी उपागम से जाना जाता है गोपाल हरि देशमुख के लिए। क्वेश्चन नंबर दस, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, उपरोक्त कथन किसका है? स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये कथन किसने कहा था? तो ये कथन कहा था दोस्तों बाल गंगाधर तिलक ने। इन्होंने कहा था कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए एकदम फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली क्या है? तो दोस्तों जो महारानी लक्ष्मीबाई थी उनका जन्म हुआ था वाराणसी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, उन्नीस सौ पंद्रह सोलह में होम रूल लीग की किन दो व्यक्तियों के नेतृत्व में की गई थी? होम रूल लीग की जो स्थापना थी वो किन दो व्यक्तियों के नेतृत्व में की गई थी? तो ये थे दोस्तों बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उन्नीस सौ बाईस में गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन किस घटना के कारण वापस लिया? उन्नीस सौ बाईस में गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन किस घटना के कारण वापस लिया था? तो ये दोस्तों घटना थी चौरी चौरा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, उन्नीस सौ बत्तीस में पूना पैक्ट के बाद स्थापित हुआ हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों उन्नीस सौ बत्तीस के बाद जो पूना पैक्ट के बाद स्थापित हुए हरिजन सेवक संघ की जो अध्यक्ष थे उनका नाम था Ghanshyam Das Birla. Question number fourteen है, उन्नीस सौ छियालीस के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? उन्नीस सौ छियालीस के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो ये थे दोस्तों sir Pethick Lawrence. Question number sixteen है, अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? तो इसका दोस्तों जो आंदोलन का नाम था वो था लाल कुर्ती, यानी कि रेड शर्ट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? कांग्रेस की दोस्तों जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी उनका नाम क्या था? Shrimati Annie Besant. Next question आता है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो इनकी स्थापना दोस्तों की थी मुस्लिम लीग की नवाब सलीमुल्लाह खान ने।
क्वेश्चन नंबर 19, अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर होगा नलिनी सेन गुप्ता। और आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 20, आज़ाद हिंद फौज का विचार किसने सुझाया था? आज़ाद हिंद फौज का जो विचार था वो किसने सुझाया था? आज़ाद हिंद की जो स्थापना की थी वो तो सुभाष चंद्र बोस ने की थी, लेकिन उनके लिए विचार किसने सुझाया? तो उनका नाम था दोस्तों मोहन सिंह। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के 20 क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों आपको एक बात और बता देना चाहता हूं कि मेरे चैनल पर आपको जो भी जनरल नॉलेज की वीडियोस मिलती हैं उन वीडियोस को मैं केवल डिफेंस के एग्जाम्स, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इन्हीं फोर्सेस के जो रिटन एग्जाम्स होते हैं उनमें बार बार जो क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, ठीक है, तो पिछले 10 साल के जो पेपर से क्वेश्चंस निकलते हैं वो मैं आपके लिए देता हूं। तो यहाँ पर एक भी क्वेश्चंस ऐसा नहीं होता है आपके लिए जो आप कह सकेंगे ये क्वेश्चन इन फोर्स के एग्जाम में नहीं आएगा। तो दोस्तों 100% गारंटी मेरी है कि अगर आप जीके के क्वेश्चंस मेरे साथ में 2 से 3 महीने भी लगे रहे तो आप जीके में कभी भी मात नहीं खाएंगे। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।